उत्तर प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो चुका है। 11 दिन तक चलने वाले इस सत्र में 5 फरवरी को प्रदेश का बजट पेश किया जाएगा। वहीं सत्र की शुरुआत राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के अभिभाषण से हुई। सत्र की शुरुआत से पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि मैं विपक्षी मित्रों से भी इस बारे में अपील करूँगा कि जो आपकी भावनाएँ हैं, उससे हटकर प्रदेश के विकास के लिए विधानसभा में एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र बनाने की आवश्यकता है। आप सभी इसमें सहयोग करें। आपको बता दें कि भाजपा के सभी विधायक सदन में रामनामी पटका पहनकर पहुँचे और जय श्री राम का उद्घोष भी किया। वहीं विपक्षी दल सपा के विधायक हाथ में तख्तियाँ लेकर पहुँचे। उन्होंने पहले विधानसभा गेट पर बैठकर प्रदर्शन किया, फिर सदन के अंदर पहुंचकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। राज्यपाल के अभिभाषण के बाद सदन की कार्यवाही कल सुबह 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। वहीं सदन से बाहर निकले नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि यहाँ लोगों को न्याय के लिए आत्मदाह करना पड़ रहा है। यूपी में ऐसी लूट कभी नहीं हुई जैसी आज है। जीरो टॉलरेंस की बात करने वाली कानून व्यवस्था में जीरो है। ये सिर्फ पीडीए के हक और अधिकारों को छीनने में नंबर वन है।